हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे bread ki barfi. ये barfi झटपट बन जाती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होती है। bread ki barfi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पाँच ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं। इन ब्रेड स्लाइसेस को हम मिक्सर ग्राइंडर में डालकर फाइन पाउडर बना लेंगे। यहाँ पर मैंने ब्रेड की साइड्स को कट नहीं किया है, उन्हें भी हम ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह का पाउडर हमने तैयार करना है। अब मैं एक पैन में दो कप दूध ले रही हूँ। दूध में हम एक उबाल आने देंगे। दूध में एक उबाल आ गया है। अब हम लो मीडियम फ्लेम पर दूध को पकाएँगे। दूध जैसे जैसे पकेगा, ये गाढ़ा होता रहेगा। इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि दूध नीचे ना लगे। दूध जब तक वन फोर्थ नहीं रह जाता, हम इसको पकाते रहेंगे। इस barfi को बनाना बहुत ही आसान है और ये सभी को बहुत ही पसंद आती है। आप देख सकते हैं दूध वन फोर्थ ही रह गया है, ये काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है। अब हम इसमें ब्रेड क्रम्स जो हमने तैयार किए थे वो ऐड करेंगे। फ्लेम को हम लो मीडियम पर ही रखेंगे, इसे लगातार चलाते हुए हम मिक्स करेंगे। ब्रेड क्रम्स जो हैं वो सारा दूध एब्जॉर्ब कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह का टेक्सचर हमने तैयार कर लेना है। अब मैं इसमें आधा कप चीनी ऐड कर रही हूँ। इसको लगातार चलाते हुए हम मिक्स करेंगे। जैसे जैसे चीनी पानी छोड़ेगी, मिक्सचर का कलर भी हल्का सा चेंज हो जाएगा। ये देखिए, इस तरह का हलवे जैसा टेक्सचर हमें मिल जाएगा। फिर मैं इसमें दो चम्मच घी के ऐड कर रही हूँ। घी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी के डालने के बाद हम मिक्सचर को दो तीन मिनट के लिए और पकाएँगे। मिक्सचर ने सारा घी एब्जॉर्ब कर लिया है और इसका टेक्सचर भी दानेदार हो गया है। मिक्सचर बिल्कुल भी ड्राई नहीं है। इस स्टेज पर हम फ्लेम को बंद कर देंगे। हम एक प्लेट लेंगे और उसे घी से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। मिक्सचर को हमने फिर इस पर ट्रांसफ़र करना है। गरम मिक्सचर को ही हम इस प्लेट में डाल लेंगे। फिर हमने इस तरह से इसको सेट कर लेना है। हम इसको एक स्क्वेयर शेप में सेट कर लेंगे। ऊपर से भी मैं इसको स्मूथ कर रही हूँ।
इस तरह से हमने इसको सेट कर लेना है। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। इन्हें भी हम हल्का सा प्रेस कर देंगे। अब इस मिक्सचर को हम आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। आधा घंटा हो गया है, मिक्सचर हमारा अच्छे से सेट हो गया है। अब हम एक नाइफ से इसको कट कर लेंगे। मैं यहाँ पर स्क्वायर शेप में burfi के पीसेस को कट कर रही हूँ। आप चाहे तो किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं। burfi हमारी बनकर तैयार हो गई है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनी है। इस burfi को हम फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। हफ्ता भर ये burfi आसानी से चल जाती है। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, ये सभी को बहुत ही पसंद आने वाली है।